Hello DC fans, welcome back to my channel Dastan TV. तो डीसी से रिलेटेड ढेर सारी अपडेट्स हैं जिनके बारे में हम लोग बात करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले ये जो न्यूयॉर्क में Comic Con हुआ इसमें क्रीचर कमांडो और Superman मूवी से रिलेटेड ढेर सारी अपडेट्स हमको मिली हैं। लेकिन सबसे पहले न्यूज़ ये है कि सुपरगर्ल वुमेन ऑफ टुमारो की जो फिल्मिंग है वो जनवरी में स्टार्ट हो जाएगी, यानी जनवरी में इस मूवी की फिल्मिंग स्टार्ट हो जाएगी। हम जानते हैं 2026 में जो समर का टाइम है तब ये मूवी रिलीज़ होगी। और मैंने ऑलरेडी आपको बताया हुआ है Supergirl women of tomorrow movie जो है इसका सक्सेस डिपेंड करेगा वार्नर ब्रदर्स मार्केटिंग किस तरीके से कर रहा है। जैसे बारबी की जब मार्केटिंग हुई थी तो पूरे तरीके से एक सोशल प्लेटफॉर्म पे पूरे तरीके से एक ट्रेंड बन गया था बारबी मूवी का। तो उस तरीके की अगर मार्केटिंग है सुपरगर्ल मूवी की तो डेफिनेटली ये मूवी बॉक्स ऑफिस पे अच्छा कर सकती है, क्योंकि गाइस ये एक वुमेन सेंट्रिक मूवी है। तो आप जानते हैं आजकल एक थोड़ा सा इमेज बनी हुई है लोगों की कि वुमेन सेंट्रिक जो मूवीज़ होती हैं उनको अक्सर पब्लिक नहीं देखती है। लेकिन अगर मार्केटिंग अच्छी है बारबी मूवी की तरह तो वुमेन सेंट्रिक मूवी होने के बावजूद पब्लिक उस मूवी को पसंद करेगी अगर मूवी अच्छी है तो। तो मैं यही कहूँगा कि जो मार्केटिंग होने वाली है वार्नर ब्रदर्स की तरफ से वो बहुत टॉप नॉच होनी चाहिए। फिर Superman मूवी जो है इसके बारे में James Gunn ने ये बताया कि इसका ट्रेलर ना ज़्यादा टाइम लेगा ना बहुत जल्दी आएगा, लेकिन जल्दी ही आपको देखने को मिलेगा, यानी काफ़ी ज़्यादा रिडल्स में उन्होंने बोला है। हालांकि डीसी फैंस ये उम्मीद कर रहे हैं कि ब्राज़ील में जो इवेंट होने वाला है दिसंबर में, शायद तब ये ट्रेलर हमको दिख सकता है, या सुपर बाउल वाला जो इवेंट होने वाला है शायद तब ये ट्रेलर हमको दिख सकता है। मुझको लग रहा है सुपर बाउल जो इवेंट होगा उसी में Superman का ट्रेलर हमको शायद देखने को मिले, क्योंकि तब व्यूअरशिप बहुत ज़्यादा हो जाती है उस अराउंड। फ्लैश का जो ट्रेलर था I think वो भी सुपर बाउल के अराउंड ही रिवील किया गया था। तो देखते हैं कब रिवील किया जाता है। हम सभी डीसी फैंस एक तरीके से एक्साइटेड हैं। और क्रीचर कमांडो की जो टीवी सीरीज़ है इससे रिलेटेड भी हमको ढेर सारी अपडेट्स मिले ही हैं। सबसे पहले जो circe का कैरेक्टर है उसका लुक रिवील किया गया है, और circe जो मेनली वंडर वुमेन की विलन है, लेकिन क्रीचर कमांडो में भी वो अपीयर हो रही है। अच्छा गाइज, मैंने अपने चैनल पे circe की ओरिजिन स्टोरी का वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, आप सर्च करके मेरे चैनल पे देख सकते हैं वो वीडियो। और जो लुक है circe का वो मुझको इसलिए अच्छा लग रहा है क्योंकि circe जो है वो गाइज वो जो कॉमिक बुक्स हमारी हैं उसमें डिफरेंट डिफरेंट लुक्स उसके रहे हैं। ब्लैक हेयर्स के साथ भी, रेड हेयर्स के साथ भी, कभी-कभी कॉस्ट्यूम चेंज कर दिया गया, बॉडी का colour from brown to pale या वाइट टू पेल कलर कर दिया गया। तो कई सारे अलग-अलग लुक्स उसके रहे कॉमिक बुक में। लेकिन ये जो क्रीचर कमांडो में लुक है गाइज, ये मुझको लग रहा है कि हर कॉमिक बुक लुक का कुछ कुछ एलिमेंट इन्होंने उठाया है और एक नया वर्जन देने की कोशिश की गई है। और जो हमारा Rick Flag Sr का कैरेक्टर है इसके बारे में भी ऑलरेडी कंफर्म किया जा चुका है कि ये Peacemaker Season 2 में भी अपीयर होगा, यानी क्रीचर कमांडो में भी अपीयर होगा, Superman में भी अपीयर होगा और Peacemaker Season 2 में भी अपीयर होगा। और जो इसके एक्टर है फ्रैंक ग्रिलो, उन्होंने काफ़ी पहले ही ये बात बोल दी थी कि Rick Flag Sr का जो कैरेक्टर है ये काफ़ी ज़्यादा टाइम तक डीसी में रहेगा, यानी हो सकता है Peacemaker Season 2 के बाद भी ये कैरेक्टर हमको DC Universe में नज़र आता रहे। तो बहरहाल आप ज़रूर बताइएगा क्रिएचर कमांडो का जो नया ट्रेलर भी अभी रिवील हुआ है, जिसका ब्रेकडाउन मैं बाद में करूंगा, और जो circe का लुक है ये आपको कैसा लग रहा है। और guys Supergirl woman of tomorrow के बारे में आप क्या सोचते हैं, क्या ये मूवी एक बॉक्स ऑफिस सक्सेस हो सकती है अगर वार्नर ब्रदर्स की मार्केटिंग अच्छी रही तो? प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।